Maharashtra के Buldana जिले के चिखली शहर में सोलह नवंबर की रात दिल दहला देने वाली घटना घटी, जिसमें दुकान में रात दस बजे के करीब हिसाब कर रहे व्यापारी को अकेला देख दो लुटेरों ने दुकान में घुसकर व्यापारी को बंदूक की नोक पर धमकाने की कोशिश की, जिसके बाद हाथापाई में लुटेरों ने तलवार से वार कर व्यापारी की हत्या कर फरार हो गए। यह सारी घटना दुकान में लगे सी सी टी वी कैमरे में कैद हो गई। चिखली शहर के प्रतिष्ठित व्यापारी कमलेश पोपट अपनी इलेक्ट्रॉनिक दुकान में दिन भर का हिसाब जोड़ते हुए दुकान में अकेले रुके हुए थे। इसी दौरान रात दस बजे के करीब तीन नकाबपोश लुटेरे दुकान के पास आकर रुके, जिसमें से दो लुटेरे दुकान के भीतर जाकर दुकान का शटर नीचे कर व्यापारी के सिर पर तमंचा लगा दिया, जिसके बाद व्यापारी ने उनसे हाथापाई करना शुरू कर दी, मगर साथ आए दूसरे लुटेरे ने तलवार निकालकर एक वार व्यापारी पर कर दिया। दुकान में लगे सी सी टी वी में यह सारी घटना कैद हो गई, जिसमें साफ साफ दिखाई देता है कि लूटमार के उद्देश्य से आए लुटेरों ने किस तरह व्यापारी पर बार बार वार कर उनकी हत्या कर दी। शहर में इस घटना के बाद सनसनी सी फैल गई। घटना की गंभीरता देखकर मौके पर स्थानीय पुलिस अधिकारियों समेत जिले के आला अधिकारियों ने भी घटनास्थल का जायजा लिया। घटना के बाद बड़े पैमाने पर पुलिस बल शहर में दाखिल होकर हत्यारों की जांच में अलग अलग दल सभी ओर रवाना कर दिए गए हैं। अभी तक इस हादसे में कितने रुपयों की लूटमार हुई है वह सामने नहीं आ पाई है और पुलिस द्वारा भी अभी तक किसी तरह की प्रतिक्रिया जांच के चलते सामने नहीं आ पाई है।